जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study यूट्यूब चैनल में। तो फाइनली आप लोगों के CRPF Tradesman भर्ती 2023 के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो चुके हैं कल ही। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आंसर की के बारे में। आंसर की आप लोगों की कब जारी हो रही है, ठीक है, आंसर की की डेट, रिजल्ट की डेट, कि रिजल्ट आप लोगों का जो है कब तक जारी हो जाएगा। साथ में कट ऑफ को भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगला स्टेप आप लोगों को कट ऑफ के अकॉर्डिंग ही जो है होने वाला है, जो कि फिजिकल होने वाला है, ठीक है। एग्जाम में जो है आप लोगों को कितने गुना स्टूडेंट्स को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, जैसा कि सिलेक्शन प्रोसेस में बोला गया था कि आप लोगों का पहले सीबीटी होगा और सीबीटी के कट ऑफ के अकॉर्डिंग ही आप लोगों को जो है फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मेडिकल। अब यहाँ पर फिजिकल के लिए जो है कितने नंबर यहाँ पर होने चाहिए, आप लोगों की कट ऑफ क्या एक्सपेक्टेड रह सकती है, सारी डिटेल्स में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट डिटेल मिलेगी इस भर्ती से जुड़ी, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा, ताकि जो भी अपडेट्स है वो आप लोगों को मिलती रहे। अब देखिए कट ऑफ की अगर बात करते हैं तो कट ऑफ काफ़ी सारे फैक्टर है कट ऑफ जाने के। तो देखिए सबसे पहला फैक्टर है कि आप लोगों की स्टेट वाइज कट ऑफ जाएगी, है ना, स्टेट वाइज कट ऑफ जाएगी। दूसरा जो है आप लोगों के ट्रेड वाइज कट ऑफ जाएगी, ठीक है, यानी अदर अलग अलग स्टेट में अलग अलग ट्रेड की अलग अलग कट ऑफ जाने वाली है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि आप लोगों के मिनिमम मार्क्स कितने हैं, तो आप लोग अगर जनरल कैटेगरी से है तो आप लोगों के लिए तीस परसेंट मार्क्स यहाँ पर आप लोगों के होना चाहिए, तब आप जो है क्वालिफाई हो पाएंगे, एलिजिबल हो पाएंगे, शॉर्टलिस्टेड हो पाएंगे, ठीक है। ए डब्ल्यू एस और जो आप लोगों की ओ बी सी कम्युनिटी है इसके लिए आप लोगों का पच्चीस परसेंट और आल जो अदर है उसके लिए बीस परसेंट। तो ये जो कट ऑफ है वो बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट और तीस परसेंट, ये कट ऑफ तो नहीं जाने वाली, ये आप लोग भी जानते हैं, ठीक है। तो कट ऑफ मैं आगे बात करूंगा, उससे पहले आप लोगों को बता दूं फिजिकल अभी जो होना है आप लोगों का, देखिए अभी आपकी एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम के बाद अभी आप लोगों का फिजिकल होगा। तो फिजिकल में यहाँ पर इन्होंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मेंशन किया हुआ है कि आप लोगों का जो है आठ गुना स्टूडेंट्स को जो है फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा नंबर ऑफ वैकेंसीज के लिए, ठीक है। अब देख यहाँ पर बोला है दूसरा जो आप लोगों का मेडिकल होगा, देखो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, दो से तीन गुना स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पर बुलाया जाएगा, वो डिपेंड करेगा आप लोगों के फिजिकल में कितने पास होते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपके मन में डाउट होगा कि आप लोगों का फिजिकल के लिए तो चलो इतना बुला लिया जाएगा, लेकिन दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, देखिए फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा लेकिन मेडिकल के पहले जो है, ठीक है, मेडिकल के पहले इतने गुना स्टूडेंट जो है आप लोगों के फिजिकल के लिए क्वालिफाई करते हैं, वो डिपेंड करेगा कि दो गुना स्टूडेंट को मेडिकल के लिए बुला रहा है या फिर तीन गुना स्टूडेंट्स को मेडिकल के लिए बुला रहा है। अगर फिजिकल में ज़्यादा पास कर जाते हैं तो आपको तीन गुना बुला लिया जाएगा, और मेडि फिजिकल में कम पास होते हैं तो यहाँ पर फिर आप लोगों को जो है दो गुना स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पर बुलाया जाएगा। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर हुआ क्या कि वैकेंसी जो है इंक्रीज सॉरी डिस इंक्रीज हुई है, ठीक है, यानी वैकेंसी को कम कर दिया गया है, ठीक है। पहले अगर बात करते हैं वैकेंसी की तो नौ हज़ार तीन सौ साठ वैकेंसी आई हुई थी, ठीक है, उसी अकॉर्डिंग फॉर्म फिलअप भी हुए थे। लेकिन यहाँ पर जो है अभी आप लोगों की वैकेंसी को घटाकर जो है आठ हज़ार चार अड़सठ वैकेंसी जो है यहाँ पर कर दिया गया है। अब आठ हज़ार चार सौ अड़सठ, ठीक है, आठ हज़ार चार सौ अड़सठ जो वैकेंसी है यहाँ पर देखेंगे तो अगर आठ गुना स्टूडेंट हम देखते हैं, ठीक है, आठ हज़ार चार सौ अड़सठ वैकेंसी में अगर देखें, ठीक है, छियासठ वैकेंसी है, इसमें अगर हम आठ गुना देखते हैं तो लगभग यहाँ पर जो है सड़सठ हज़ार सात सौ अट्ठाईस स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो इतने स्टूडेंट्स में आप लोगों की कट ऑफ बनेगी, ये आप लोग जानते हैं। अब फिजिकल जो हुआ, एग्ज़ाम जो हुई है उसमें लगभग लगभग दस लाख स्टूडेंट बैठे हैं, ठीक है, दस लाख स्टूडेंट जो है बैठे हैं। काफ़ी सारे फॉर्म तो आए थे लेकिन वैकेंसी जो है कम हुई, उसके वजह से दूसरी चीज़ जो है आप लोगों के काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो एग्ज़ाम देने नहीं गए, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर कंपटीशन जो है आप लोगों को दस लाख लोगों से यहाँ पर करना है, ठीक है, ये आप लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पर सारी चीज़ें समझते कि आंसर की कब आएगी, ठीक है, आंसर की के बाद आप लोगों का रिजल्ट कब तक आ सकता है। दूसरे जो है डाउट रहते हैं कि फिजिकल के लिए क्या ज़्यादा समय मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो एग्ज़ाम के रिजल्ट को देखकर ही आगे फिजिकल की प्रिपरेशन करते हैं, उनमें से आप भी हो गए। दूसरी चीज़, आपने एग्ज़ाम दिया, आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपके क्या नंबर आ सकते हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरी चीज़ हम यहाँ पर देखते हैं आंसर की क्यों। देखिए आंसर की की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आंसर की यहाँ पर इन्होंने बोला है कि उम्मीदवार अपने पंजीकृत, ठीक है, क्रेडेंशियल्स के साथ ऑनलाइन पोर्टल में लॉगिन करके, ठीक है, सभी पदों के लिए परीक्षा संचालन के तीन से चार दिन बाद, ठीक है, तीन से चार दिनों बाद अपने व्यक्तिगत उत्तर ऑनलाइन जो है प्रतिक्रिया, ठीक है, आंसर की देख सकते हैं, ठीक है, ये यहाँ पर इन्होंने बोल दिया। और तीन दिन तक के भीतर ही जो है ये पोर्टल हटा दिया जाएगा, ठीक है, और उसमें फिर आप लोग जो है ऑब्जेक्शन भी जो है यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखिए अभी आप लोगों की तेरह को एग्ज़ाम हुई है, ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने तीन से चार दिन बोला है तो सोलह को, ठीक है, सोलह को आप लोगों के आंसर की आ जाएगी, सोलह तारीख को, ठीक है, सोलह तारीख को आप लोगों के आंसर की जारी हो जाएगी। तो आप आंसर की का तो मैंने यहाँ पर डाउट आपका क्लियर कर दिया। दूसरी चीज़ रिजल्ट का, तो देखिए लगभग लगभग आंसर के आने के एक माह बाद आप लोगों को रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, एक माह बाद आप लोगों का जो है इस भर्ती का रिजल्ट भी जारी हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, देखिए हो सकता है अभी CRPF जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल है उसका रिजल्ट आना बाकी है, तो ये रिजल्ट भी लेट हो सकता है, ठीक है। तो अगस्त के लास्ट में, ठीक है, अगस्त के लास्ट में आपको रिजल्ट देखने को भी मिल सकता है, ठीक है, अगर CRPF उस तरीके से जो है काम करती है, थोड़ा फास्ट काम करती है। अब बात रही कट ऑफ की और सेफ स्कोर की कि कितना नंबर जो है यहाँ पर आपको चाहिए होगा। तो देखिए मैंने जैसे कि पहले भी आप लोगों को बोला है कि ये काफ़ी सारे फैक्टर करती है, तो अगर कोई कट ऑफ बता रहा है आप लोगों को तो आप बिल्कुल भी मत मानिए, क्योंकि बिना आंसर की के, बिना स्टूडेंट्स के नंबर जाने ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि कट ऑफ बता पाए, ठीक है। तो आप लोग ये समझिएगा कि आप लोगों के स्टेट में जो भर्तियाँ होती है, ठीक है, खास करके पुलिस की, ठीक है, खास करके पुलिस की जो भर्तियाँ होती है आपके स्टेट में, और उस पुलिस की भर्ती में जो कट ऑफ आपको देखने को मिलता है सेम लगभग जो है आप लोगों को कैटेगरी वाइज उतना ही कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी फिजिकल के लिए भी, ठीक है, फिजिकल के लिए जो पुलिस का कट ऑफ जाता है, है ना, फिर आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन के लिए जाता है।
तो यहाँ पर आप लेके चल सकते हैं, अगर आप बड़े स्टेट से जहाँ पे कॉमन जो है सत्तर कट ऑफ ज़्यादा ही जाता है, तो आप ये मान के चल सकते हैं कि आप लोगों के स्टेट लेवल की जो भर्तियाँ होती है, खास करके पुलिस की या डिफेंस की, तो उसमें जो कट ऑफ जाता है वही आपको कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। दूसरी चीज़, फिजिकल के लिए कितना टाइम मिलता है, तो देखिए रिजल्ट आने के पैंतालीस दिन, ठीक है, पैंतालीस दिन का समय आप लोगों को मिलेगा आप लोगों के फिजिकल के लिए, ठीक है। तो आप लोगों को चिंतित नहीं करना। लेकिन कट ऑफ जो है इस बार आ, क्योंकि कट ऑफ कम नहीं जाती है, समय के साथ कट ऑफ बढ़ेगी, तो आप लोगों को अगर सत्तर नंबर के आसपास अगर आपके है तो आप बिल्कुल यहाँ पर सेफ है फिजिकल के लिए। और फाइनल सिलेक्शन के लिए तो वही डिपेंड करेगा कि आपके फिजिकल में कितने क्या पास हो रहे हैं, ठीक है, वो आपके ट्रेड वाइज और आपके जो है स्टेट वाइज ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है, ठीक है। बाकी यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने बता दी है, आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपके क्या नंबर यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूंगा कि आपका हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।